दोस्तों क्रिकेट की दुनिया में महेंदर सिंग धोनी का नाम किसी पहचान का मोहताज नहीं है दोस्तों महेंदर सिंग धोनी को भारत का सबसे सफलतम कप्तान माना जाता है वे एक मातर ऐसे कप्तान है जिन्होंने ICC की सभी ट्रॉफी जीती है जो की एक बड़ी उपलब्दी है और उन्होंने इंडियन प्रीमियर लीग में अपनी टीम चेन्नेई सूपर किंग्स के लिए भी कप्तानी की है और तीन बार चेंपियन बनाया है लेकिन क्या आप जानते हैं कि उन्होंने कई अलग अलग कप्तानों के अंडर भी अपना खेल खेला है तो चलिए दोस्तों जानते हैं उन कप्तानों के बारे में जिनके अंडर महेंदर सिंग धोनी खेले हैं दोस्तों आप ये तो जानते होंगे कि महेंदर सिंग धोनी, सौरव गांगोली और राहुल ड्रावीड की कप्तानी में खेल चुके हैं लेकिन आज हम आपको चार ऐसे कप्तानों के बारे में बताने वाले हैं जिनकी कप्तानी में महेंदर सिंग धोनी खेल चुके हैं लेकिन 2007-2008 के बीच भारत के लिए कुल 14 टेस्ट मैचों में कप्तानी की है इस दोरान दिगज MS धोनी उनके ही अंडर खेले हैं दोस्तो इस लिस्ट में नंबर 2 पर आते हैं स्टीव स्मित औस्टेलियाई क्रिकेटर स्टीव स्मित भी उन खिलाडियों में शामिल है जिसके अंदर MS धोनी खेले हैं दरसल इंडियन प्रीमियल लीग के 2018 सीजन में स्मित को राइजिंग सूपर जाइंट का कप्तान बनाया गया था इस दोरान धोनी भी टीम का हिस्सा थे और धोनी स्टीव स्मित की कप्तानी में खेले हैं दोस्तो इस लिस में नंबर तीन पर आते हैं महेला जैवर्दने श्रीलंका के पूर्व दिगज कप्तान महेला जैवर्दने के अंडर दोनी अंतरास्ट्य वंडे खेले हैं ये फैक्ट जानकर जादतर फैंस को काफी हरानी हो सकती है लेकिन ये सच है दरसल 2007 में एशिया 11 और अफरीका 11 के बीच तीन वंडे मैचों की सिरीज के दोरान दोनी एशिया 11 का हिस्सा थे और दिगज जैवर्दने को टीम का कप्तान बनाया गया था दोस्तों आप बात करते हैं नमबर चार की नमबर चार पर जिस खिलाडी का नाम आता है जिसके अंडर MS धोनी खेले हैं आप उसका नाम सुनकर हैरान वह जाएंगे महान खिलाडियों की सूची में सौरव तिवारी का नाम भी आता है MS धोनी विजे हजारे ट्रॉफी 2017-18 सीजन में जारखन टीम के लिए खेले थे जबकि सौरव तिवारी टीम के कप्तान थे इस सीजन में तिवारी को कप्तानी में दिगज धोनी द्वारा काफी मदद मिली थी दोस्तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करकर बताईए और ऐसे ही अनोके रिकॉर्ड्स के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए जैहिन दोस्तो